नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कुंभ राशिफल 2022 जनवरी, फरवरी और मार्च, ये तीन महीना क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आ रहा है, आइए जानते हैं विस्तार से। और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो कुंभ वालों, जनवरी 2022 से शुरुआत करते हैं कि क्या होने वाला है आपके जीवन में खास। तो चलिए सबसे पहले आपके करियर से शुरुआत करते हैं। अगर आप जॉब करते हैं तो थोड़ा सा उतार चढ़ाव भरा हुआ महीना रहेगा, क्योंकि दसम भाव में मंगल के साथ राहु और केतु का प्रभाव भी है। तो नौकरी को लेकर इस समय आपको सावधान रहना है, क्योंकि अगर आप जॉब करते हैं कार्यस्थल पर हो सकता है किसी बात को लेकर किसी से थोड़े से विवाद हो जाए, जिसके कारण आपको छोटी-मोटी समस्याओं का सामना करना पड़े। इसलिए संभव हो तो अपने काम कर रहे लोगों के साथ तालमेल को बेहतर बनाए रखें और विवाद करने से बचें, क्योंकि उनके साथ अच्छे संबंध बनाकर चलना आपके लिए अच्छा है। क्योंकि कई ग्रहों की चाल ये कहता है कि मन में आपको काम नहीं लगेगा और साथ ही आप अपने कई महत्वपूर्ण कार्यों को समय पर पूरा नहीं कर पाएंगे। तो ग्रहों की ये षड्यंत्र है, तो आपको समझना होगा, नहीं तो फिर आप परेशानी में फंसेंगे। अगर आप व्यवसायी हैं, कारोबारी हैं, तो ये महीना अच्छा है, क्योंकि सप्तम भाव के स्वामी सूर्य जो हैं वो एकादश भाव में, आप जो भी प्रयास करेंगे उसमें आपको सफलता देंगे। और व्यापार में प्रमोशन का योग है, लाभ के योग है। बस इस समय सरकारी क्षेत्र या सरकारी अधिकारी से लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। किसी भी प्रकार का पुरस्कार, सब्सिडी आपको मिल सकता है। व्यापारी हैं तो यात्रा वगैरह के भी अवसर आपको मिलेंगे और मार्केट से आप अपने स्रोत बढ़ा सकते हैं, यानी व्यापारियों के लिए भी अच्छा है। लेकिन धन की बात करें तो जनवरी का जो महीना है मिला जुला हुआ है। अगर आप जॉब करते हैं तो आपके इनकम इंक्रीमेंट बढ़ेंगे और अगर आप किसी कर्ज में हैं तो आप उसको चुकता कर पाएंगे। जो व्यापारी हैं धन लाभ होने के योग है, लेकिन जिस हिसाब से पैसे आ रहे हैं खर्च भी हो रहा है, तो थोड़ा खर्चों पर कंट्रोल रखें और धन को बचाने का प्रयास करें। और अभी आपके ऊपर चल रही है शनिदेव की साढ़ेसाती, तो ऐसे में संभल के रहने की आवश्यकता है। आपके लिए थोड़ी चुनौतियां हैं धन के मामलों में, खर्च के मामले में। अब शनिदेव और बुध के साथ सूर्यदेव भी जब आपके द्वादश भाव में रहेंगे तो खर्चों में और अधिक इजाफा होगा। तो यहाँ पर शुरुआत में ही आपको ध्यान रखना है, बजट बनाकर आगे बढ़ना है। अगर आप विदेश जाना चाहते हैं तो अवसर भी मिलेगा और धन यहाँ पर थोड़ा खर्च होने के भी योग है, तो लंबी दूरी की यात्रा के योग है।
अब अगर हम स्वास्थ्य की बात करें तो द्वादश भाव में आपके राशि के स्वामी शनिदेव हैं और 14 जनवरी के बाद सूर्य भी यहीं पर आ रहे हैं, तो यकीनन थोड़ा सा स्वास्थ्य की परेशानी होगी। जब सूर्य शनि एक साथ होंगे तो अपने आप को स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना है, पेट की समस्याओं से बचना है, क्योंकि इस समय कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपको खान पान का ख्याल रखना होगा और अगर किसी भी तरह की कोई परेशानी होती है तो समय पर डॉक्टर के संपर्क में रहें। प्रेम और वैवाहिक जीवन, तो जनवरी 2022 आपके लिए बढ़िया है। अगर आप किसी के साथ रिश्ते में हैं, प्रेम करते हैं, अपनापन बढ़ेगा, दिल की बात कहने का मौका मिलेगा। और यहाँ पर 16 जनवरी के बाद मंगल के एकादश भाव में आने से प्रेम संबंधों में छोटी-मोटी समस्याएं हैं। हालांकि जो सूर्य का भी शनिदेव के साथ आने से ग्रहों की स्थिति ये कहती है कि आपको जो भाग्य का साथ मिल रहा है रिश्तों में, वो 14, 15, 16 जनवरी ये तीन दिन आपके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा संभल के ही आपको आगे बढ़ना। अब वैवाहिक जीवन की बात करते हैं तो दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, जीवन में सामंजस्य है, प्रेम है। और सबसे बड़ी बात है कि सूर्यदेव 14 जनवरी को अपना गोचर करते हुए आपकी राशि के द्वादश भाव में विराजमान होंगे, तो जीवन साथी के साथ संबंधों में थोड़ी सी दूरियां दिखेगी, थोड़ी सी रिश्तों में नोक-झोंक है, इसलिए शादीशुदा जीवन को संभाल कर रखना है, क्योंकि साढ़े साती का भी प्रभाव यहाँ आपके रिश्तों पर चल रहा है। संतान के लिए ये वक्त बढ़िया है और उनके अंदर छुपी हुई प्रतिभा बाहर आएगी। तो पारिवारिक जीवन की बात करें तो उतार चढ़ाव तो है, क्योंकि चतुर्थ भाव में राहु है, उस पर मंगल की दृष्टि है, तो घर परिवार का वातावरण कहीं ना कहीं थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है। घर में काम करने में मन नहीं लगेगा, हो सकता है घर में किसी सदस्य के स्वास्थ्य में अचानक से कोई गिरावट हो जाए। माता पिता का स्वास्थ्य में भी थोड़ी बहुत समस्याएं हैं, न चाहते हुए भी घर वालों की कुछ इच्छाओं को पूरा आप नहीं कर पाएंगे, इसलिए यहाँ पर ध्यान रखना है। और भाई बहनों से छोटी मोटी झड़प होने की भी संभावना बनी हुई है, तो इसमें आप अपने माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें और बहस ना करें। क्या करें जनवरी के महीने में कि चीज़ें बढ़िया हो जाए, जितना ज़्यादा हो नमः शिवाय का जप करें और शिवलिंग पर एक लोटा जल अर्पित करें। दूसरा, रोज शाम में सोने के पहले ओम संग शनैश्चराय नमः या फिर कभी भी शाम के समय आप कर सकते हैं, जब आपके लिए बढ़िया रहेगा। चलिए जानते हैं फरवरी और मार्च का महीना क्या कहता है। तो कुंभ राशि वालों, फरवरी के महीने में जो भी छोटे मोटे मुद्दे हैं, बहस है, मतभेद है, वो आपके सुलझ जाएंगे। जो भी अटके हुए कार्य है वो आपके समय पे पूरे होंगे और किसी कार्य को लेकर हो सकता है यात्रा करना पड़े। परिवार के लोगों के बीच आपका प्रेम बढ़ेगा।
लेकिन कोई बाहर वाला आके गलत फहमी ना डाले, आप लोगों के बीच में आप प्रेम जो है उसको तोड़ने का प्रयास ना करें, इसके लिए आपको सतर्क रहना ही चाहिए। फरवरी के महीने में कारोबारी हैं तो धन के लिए अच्छा है, व्यापार के लिए शुभ है। जो भी अटके हुए व्यापारी समझौते हैं वो आपके एक बार फिर से पक्के होंगे। जॉब करते हैं तो कार्य का बोझ है आप पर, तो नई नौकरी के अवसर भी आपको मिलेंगे। जो विद्यार्थी हैं नया प्रोजेक्ट मिलेगा और पढ़ाई के सिलसिले में बाहर यात्रा वगैरह भी है। ऐसे में इस अनुभव से बहुत कुछ आप नया सीख सकते हैं। जो विद्यार्थी हैं उनका पढ़ाई पर थोड़ा सा फोकस भी रहेगा, लेकिन प्रेशर है। वैवाहिक जीवन में रिश्तों के प्रस्ताव आएंगे, खासकर अविवाहित हैं तो विवाह के लिए। अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो आप अपने पार्टनर के प्रति थोड़ा सा आप हो सकता है रूड हो जाए, आपका जो रवैया है थोड़ा रूखापन लिए हो जाए, जिसके चलते हो सकता है आप लोगों के बीच दूरियां बढ़ जाए, तो रिश्तों को संभालें। स्वास्थ्य की बात करें तो कोई खास टेंशन नहीं है, थोड़ा सा जैसे कि ठंड का मौसम है तो गले का ध्यान रखें। वैसे आप फिट हैं, थोड़ी बहुत तनाव है पर कोई खास नहीं। मार्च का महीना कुंभ वालों, मार्च के महीने में होंगे बहुत बड़े बदलाव, क्योंकि पारिवारिक जीवन थोड़ा सा तनाव देगा। खासकर जो आपके रिश्तेदार हैं, जो आपके पड़ोसी हैं, उनके साथ संबंध कहीं बिगड़ ना जाए, आपका क्रोध कहीं बढ़ ना जाए, इस पर ध्यान रखना है, क्योंकि आपके ऊपर साढ़ेसाती का प्रभाव चल रहा है और साढ़ेसाती में बहुत ही ज़्यादा संभल कर आगे बढ़ना पड़ता है। तो पार्टनरशिप में काम अगर आप करते हैं तो भी ध्यान रखना है, वैसे समझदारी से हर जगह काम लेना होगा। कोई भी फैसला दिमाग से यूज करें। धर्म कार्य होने के घर में, परिवार में योग बने हुए हैं, धार्मिक कार्य होंगे, घर का माहौल बढ़िया रहेगा। कारोबारी हैं तो पार्टनरशिप में काम भी आपको संभल कर ही करना है और व्यापार में विस्तार देने के लिए ये माह अच्छा है, पर सोच समझ कर समझौता करें। अगर आप नौकरी की तलाश में हैं तो अच्छे अवसर मिलेंगे और नौकरी से संतुष्ट हैं तो छोड़ने के बारे में मत सोचिए, नहीं तो फिर दिक्कत होगी। यानी जॉब अगर आप छोड़कर कहीं और करना चाहते हैं तो सोच विचार कर जाइएगा। जो विद्यार्थी हैं उनका सपोर्ट सीनियर का मिलेगा, टीचर का मिलेगा और आपका थोड़ा बहुत तनाव है, प्रेशर है एग्जाम का, लेकिन फिर भी सपोर्ट के कारण आप आगे बढ़ जाएंगे। विवाहित हैं तो किसी बात को लेकर थोड़ा सा टेंशन है। अविवाहित हैं, कुछ रिश्तों के प्रस्ताव भी आएंगे, लेकिन रिलेशनशिप में है तो बढ़िया है, समझ बढ़ेगी। स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा सा जॉइंट पेन वगैरह की समस्या है, थोड़ा सा सर दर्द है, क्योंकि मानसिक टेंशन तो है। तो इन सभी चीज़ों से बचने के लिए 2022 में क्या करें कुंभ वाले? एक तो रोज शाम में आपको ओम शं शनैश्चराय नमः का जप करना है। दूसरा, रोज आपको शिव जी को जल अर्पित करना है। आपके तमाम समस्याओं का समाधान शिव जी के पास है। हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव। आपके लिए 2022 मंगलमय हो।